हेलो फ्रेंड आज हम अपके साथ सेयर करने चल रहे हैं बहुत ही तेश्टी चाट की रिस्पी जो जट पर बनकर तयार होती है और खाने में बहुत ही तेश्टी होती है तर चलिए देखते हैं यह कैसे बनी थी ले लिए ये मटर यह सफेद मटर है इसको ले लिए और इसको रात बढ़ के लिए हम रख दिये थे। बस इसको कूकर में डालेंगे और ये मटर हम बहुत इजी तरीके से बनाएंगे जो जटपर बनकर तयार हो जायेगी तो इसमें लिए हैं एक बड़ी आलू जो कट ले लिए और एक प्यास और एक टमाटर इन सब नी पर हल्दी डाल रहा है। आप चाहें तो इसको भाद में इसको आप हल्दी का यूज कर सकते हैं लेकिन फ़ीको डाल कर पका रहा हैं तो थोड़ा सा डालेंगे इसमें हین्ग बस को ल स्धाव, भाभर दिशुच चाट बनृज बंद कर देंगे। इसमें कमें मटर जो आप किसी में भी इसको यूज कर सकते हैं, कोई भी सबजी, पराठा, या कोई भी चाटो, दही बड़े हो, उनके उपर डाली ये बहुत ही टेश्टी लगते हैं, तो लिए हम जीरा, काली मिर्च, साबूत धनिया और साबूत लाल मिर्च, इन सब को ड्राइ रोष्ट कर लें अब बस इसमें हम डालेंगे, थोड़ा सा आमचुर पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, बस अब इन सब को ग्रैंड कर लेंगे, और देखेंगे आपको एक बहुत ही अच्छा मसाला बनकर तयार होकर मिल जाएगा, अब इसमें पांच वी सल आ गय थी, ये ठंडा हो गया था अब हम देखते हैं कि हमारी मटर पक गई है कि नहीं, देखेंगे अच्छे से हमारी मटर जो है वो पक कर तयार हो गई है, अब इसको हम जो आलू और टमाटर है, इसको मैस कर देंगे, इसलिए मुझे लगता है इसको रगड़ा चाट कहते हैं, कि इसकी जो आलू है या मट और टमाटर है इसको कहते हैं नंगे इस लिए रगडा चाट कहते हैं अगर आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए अब Ahora यह हम इमली जिसको हम गरम पानी में भीगो दिये थे इस तरह आपसे जट पर चटनी बनकर तयार होगी आप देखेंगे पान से चे पान मिनट में आपकी चटनी यह बनकर तयार हो जाएगी बस इसमें एक भी बीस नहीं थे अब हम इसको ग्रैंड कर लेंगे और एक चटनी से इसको चान लेंगे ताकि जो इसमें रे से हो वो इसमें से निकल जाएं और आप देखेंगे इसमें जो वेश्टेज था वो बहुत ही कम निकला था तो इस तरह हमारी चटनी जो है जट पर बनकर तयार हो जाती है तो इसको आच्छे से चान लेंगे और ये देखिए अब लेंगे एक पैन उसमें इसको डाल देंगे ये बहुत गाड़ा न रखें क्योंकि पकाते समय इसमें जब हम गुर्ड डालेंगे और थोड़ी दिर पकाएंगे ति ये गाड़ी हो जाती इसलिए थोड़ा पतला ही रखें और जब इसको हम पकाएंगे उसके ब मेशालव बनाके रखें थे और सोट पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और काला नमक दालकर इसको ए्च्छे से चलाएंगे और थोड़ी देर पकेंगे ताकि च्ट्नी जो हमारी वह अच्छे से पक जाए और इस तरह च्ट्नी बना कर काफी दिन तक इसको श्टोर करके रख सकते हैं जब भी कोई हम चाट या और दही भले कुछ भी बनाते हैं उसके उपर इसको डाल करें आपकी चटनी जो है वो इस्टोर करके रखें काफी दिन तक आपको यह ऐसे की ऐसे ही मिलेगी और इसका टेस्ट जो है वो बरकरार रहेगा तो यह हमारी चटनी बनक और धनिया मिर्च और अद्रग डालेंगे इसमें और डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे इसमें नीवु का जूस बस इसको हम चटनी बना लेंगे और फ्रैंड आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगर आज आज आपको यह चार्ट पसंद आती है तो यह वीडियो लाइक सेर और सब्सक्राइब करकर चरूर जाएं कमेंट करके बताएं कि आपने अगर इसको बनाया तो यह आपको कैसी लगी या देखने में यह कैसी लग रही है बस हमारी चटनी बनकर तयार है अब हम चलिए अपनी मड़र य उसको बना लेते हैं और यकीन मनी अगर आप इसको इस तरह से एक बर बना लिए तो आप इसको बार-बार खाना पसंद करेंगे तो कडाही लेंगे उसमें डालेंगे समलियें सरसों का तेल उसमें डालेंगे जीरा हींग डालेंगे और इसमें डालेंगे अद्रक और थोड़ी देर हम भूल लेंगे आप हम प्याज और टामाटर का यूज पहले ही कर चुके हैं आप चाहें तो इसमें कट करके भी डाल सकते हैं लेकिन आप इस तरह से बनाईएगा देखिएगा आपकी जो चाठ है या मतर है वो जटपट बनकर तयार हो जाती है इसमें डालें जिससे इसका टेश्ट जो है वो कई गुना बढ़ जाता है इन सब को थोड़ी देर अच्छे से पकाएंगे और यह मसाले जो है ताकि यह जले नहीं इसलिए इसको हम चलाते रहेंगे अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा आमचोर पाउडर जिससे इसमें खलकी सी खटास आजाए ताकि इसका जो टेश्ट है वो और भी अच्छा आये अब इन सब को थोड़ी देर अच्छे से भूनेंगे बस अब हम जो मटर बना कर तयार किये थे उसको इसमें डाल देंगे और देखिए कितना प्यारा कलर इसका आया है तो बस इनको हम को चलाएंगे और थोड़ी देर इनको हैं अच्छे से मि killer करेंगे ताकि जो मजा ली टेल मिर्च सब में वह अच्छे से मिखश हो जाए और ये सब अच्छे से पक जाएं इनको चलाते हुए थोड़ी देर बस इसमें एक उबाल आने देंगे और देकिए रट कित्ना अच बस अब हमारी टगड़ा चाट बनकर तयार है इसमें डालेंगे उपर से थोड़ी सी हरी धनिया कट करके यह देखें अब इसमें उबाल भी आने लगी है इसको दो से तीन मिनट हम और पकाएंगे और यह देखें और बिल्कुल आपकी चाट बनकर तयार हो गई है तो चलिए अब पेट लगा लेते हैं तो यह रही हमारी मटर यह छोले बोलिए का इसके ऊप़र से की ऊपर डालेंगे धोड़ी सी दैइ जिसमें हम चीनी डालकर थहुड़ाँ सा będzie कर इसको रख लिये थे डालेंगे इमली की चटनी चटनी आपको जिसी साब से खटी मिठी जो पसंद हो यूज करें उपर से डालें हरी चटनी तीखा ज्यादा पसंद है इसलिए हम तीखी चटनी ज्यादा यूज कर रहे हैं बस उसमें जो मसाला बना कर रखे थे उसको डालेंगे उपर से डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और डालेंगे बारी कटी प्याज और बारी कटा हुआ टामाटर और देखे ये चाट देखने में कितनी अच्छी लग रही है अब आपके पास अगर पापड़ी हो तो पापड़ी पापड़ हो गोई या चिपस हो उसको इस पर थोड़ा सा क्रस्ट करके डाल दे और उपर से डालेंगे हरी धनिया और थोड़ा सा चाट मसाला बस हमारी रगड़ा चाट बनकर तयार है और तो ये लिज ये खा कर बताईए कैसी है तो खाव प्यों इंजॉई करो और चैनल को सब्सक्राइब करकर जरूर जाएं